फिर आखिरी वर्गीकरण है आपका, जिसे हम निवल बोया गया कृषि क्षेत्र या शुद्ध बोया गया क्षेत्र या नेट एरिया सोन के नाम से भी जानते हैं। और ये ऐसे क्षेत्र या ऐसी भूमियाँ होती हैं जहाँ पर लगातार फसलें जो हैं वो बोई जाती हैं और काटी जाती हैं। मतलब आपको वर्तमान समय में आप जाएंगे तो वहाँ पर फसलें उगाई भी जाएंगी और काटी भी जाती हैं, तो हम उसे शुद्ध बोया गया क्षेत्र के अंतर्गत शामिल करते हैं। बच्चों, अभी हमने देखा भूमि उपयोग के जो नौ वर्गों की हमने बात की कि भूमि का किन-किन क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। अब हम अपने भारत के संदर्भ में जब बात करेंगे तो इसमें देखेंगे कि बहुत से जो चेंजेस हैं हम पिछले आ, कई वर्षों से, हम स्वतंत्रता से आ, स्वतंत्रता के बाद से अभी वर्तमान तक देखेंगे तो भूमि उपयोग में हमें बहुत अधिक जो है वो परिवर्तन देखने को मिलता है। इस बात को हम ऐसे ही समझ सकते हैं कि आप अपने आसपास कुछ वर्षों पहले देखते होंगे कि जो ज़मीन ऐसे ही खाली पड़ी थी, वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई निर्माण कार्य ना कृषि किसी भी प्रकार के उपयोग में वो भूमि नहीं आती थी। लेकिन अब वर्तमान में आप देखेंगे तो आपके आसपास की कोई भी भूमि जो है वो आपको खाली पड़ी नहीं दिखाई देगी। या तो वहाँ आवास बन गए होंगे या कोई छोटी-मोटी फैक्ट्री का निर्माण हो गया होगा। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि भारत जो है एक विकासशील देश है और हम इसमें देखते हैं कि जनसंख्या का बहुत अधिक दबाव है हमारे देश के ऊपर। तो निरंतर हम ये कह सकते हैं कि हमारे भारत की भूमि पर जनसंख्या का दबाव जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। और जब हम भूमि उपयोग में परिवर्तन की बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि उसमें बहुत सारे परिवर्तन जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं। और ये नेचुरली है क्योंकि हमारा देश जो है वो एक विकासशील देश है और विकासशील देश होने के नाते आ, उसमें बहुत सारे उसकी अर्थव्यवस्था में बहुत परिवर्तन जो है वो नित नए परिवर्तन हम देखने को आ, हमें मिलते हैं। तो अर्थव्यवस्था में परिवर्तन होने से यहाँ की भूमि के उपयोग में भी हमें परिवर्तन देखने को मिलता है। या आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, जो हमने इन नौ वर्गों की बात की थी कि आ, कोई भूमि जो है उसका कुछ प्रतिशत भूमि का कुछ प्रतिशत जो है वो वन क्षेत्र में लगा हुआ है, कुछ कृषि कार्य में लगा हुआ है, कुछ बंजर और व्यर्थ भूमि पड़ी हुई है। तो इसका आ, मतलब ये हुआ कि भूमि उपयोग में परिवर्तन मतलब ये जो नौ वर्ग दिए हुए हैं इसमें से कुछ वर्ग जैसे जो वन के अधीन जो क्षेत्र रहे होंगे उसमें कमी या बढ़ोतरी होगी और उसके बदले भूमि जो है कृषि योग्य जो भूमि है वो उसके उपयोग में लाई जा रही होगी। या हम ये कह सकते हैं जो अब तक बंजर और व्यर्थ भूमि पड़ी थी उसका प्रतिशत अब कम हो जाएगा और उस क्षेत्र में या तो विनिर्माण हमको देखने को मिलेगा, मतलब वो या तो गैर कृषि कार्य में प्रयुक्त भूमि का जो प्रतिशत है वो बढ़ जाएगा, या वहाँ पर किसी भी प्रकार के वन आच्छादन के लिए या वनस्पति आवरण के लिए उस क्षेत्र को सीमांकित कर दिया जाएगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि जहाँ पर आ, किसी एक इन नौ वर्गों में से किसी एक वर्ग में कमी या बढ़ोतरी हो रही है तो उसका परिवर्तन जो है, या हम ये कहें कि उसके परिणाम के रूप में दूसरा परिवर्तन हमें दूसरे वर्ग में देखने को मिलेगा। तो हम बात करते हैं अपने भारत देश के विषय में कि हमारे भारत में जो भूमि उपयोग में परिवर्तन है वो कैसे होता है, या क्यों हो रहा है और कितना परिवर्तन हमें इसमें देखने को मिलता है। तो अभी हमने बात की कि भारत विकासशील देश है और इस नाते उसकी अर्थव्यवस्था में नित नए परिवर्तन हो रहे हैं और अर्थव्यवस्था की संरचना में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप जो है हम कह सकते हैं कि उसके भूमि उपयोग में भी हमें परिवर्तन देखने को मिलता है। तो ऐसे कौन से आ, कारक हैं जो भूमि उपयोग में परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं? पहले मैं ये आपको कहना चाहूँगी कि यहाँ पर हमारे सामने एक तालिका दी हुई है और इस तालिका में आपको उन्नीस सौ पचास इक्यावन और उन्नीस सौ पचास इक्यावन और 2014-15 के आंकड़े जो है वो दिए गए हैं। रिपोर्टिंग क्षेत्र का जो प्रतिशत था भूमि उपयोग का, ये दोनों वर्ष के आंकड़े आपको दिए हुए हैं। और इस तालिका के माध्यम से आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि जो भूमि उपयोग दिए हुए हैं नौ वर्ग के, जो हमने भू राजस्व विभाग द्वारा जो वर्गीकरण देखा था भूमि उपयोग का नौ वर्गों में, इन नौ वर्गों में ही हमको उन्नीस सौ पचास इक्यावन और दो हज़ार चौदह पंद्रह में बहुत चेंजेस जो है वो देखने को मिलती है। कुछ वर्गों में आ, कमी आई है तो कुछ वर्ग में जो है बढ़ोतरी का जो प्रतिशत है हमें देखने को मिलता है। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें परिवर्तन में बढ़ोतरी या वृद्धि की जब बात करेंगे तो कौन से ऐसे वर्ग हैं जिनमें उन्नीस सौ पचास इक्यावन के संदर्भ में बात करेंगे तो उस परिप्रेक्ष्य में 2000 किसके प्रतिशत में वृद्धि दर्ज की गई है। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं वन का जो क्षेत्र है, यहाँ हम देख रहे हैं वन के जो अधीन क्षेत्र है उसका प्रतिशत उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जो सत्रह दशमलव शून्य प्रतिशत था वो आपका बढ़कर दो हज़ार चौदह पंद्रह में लगभग तेईस दशमलव तीन प्रतिशत हो गया है।
तो हम क्या देख रहे हैं कि वन के अधीन जो क्षेत्र हैं वो उनमें बहुत अधिक वृद्धि हुई है। अब दूसरा इसका जिसमें हम वृद्धि वाला जो संवर्ग है उसमें देखते हैं गैर कृषि कार्यों में संलग्न भूमि या प्रयुक्त भूमि। तो इसमें हम देख रहे हैं उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जहां इसका प्रतिशत तीन दशमलव शून्य दो प्रतिशत था, वहीं ये दो हज़ार चौदह पंद्रह में इसमें थोड़ी वृद्धि हुई है और ये वृद्धि आठ दशमलव सात प्रतिशत के रूप में दर्ज की गई है। इसके बाद हम देखते हैं स्थायी चारागाह। स्थायी चारागाह में भी हम देख रहे हैं दो दशमलव तीन प्रतिशत था उन्नीस सौ पचास इक्यावन में स्थायी चारागाह की भूमि, और वो दो हज़ार चौदह पंद्रह में बढ़कर इसमें भी थोड़ी सी वृद्धि दर्ज की गई है और ये तीन दशमलव तीन प्रतिशत हो गई है। फिर हम देखते हैं वर्तमान परती भूमि। इसमें भी हमें वृद्धि की प्रवृत्ति जो है देखने को मिल रही है। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जहां इसका प्रतिशत तीन दशमलव सात प्रतिशत था, वहीं हम 2014-15 में देखते हैं कि ये बढ़कर चार दशमलव नौ नौ प्रतिशत हो गया है। फिर अंतिम जो आपका निवल बोया गया क्षेत्र है या शुद्ध बोया गया क्षेत्र के प्रतिशत की हम बात करेंगे तो जहां ये उन्नीस सौ पचास इक्यावन में 41.27% था, वहीं हम जब इसको 2014-15 में बात कर रहे हैं तो ये लगभग आपका 45.5% हो चुका है। तो हमने ये जो प्रतिशत देखे ये वृद्धि वाले संवर्ग में थे कि किन संवर्गों में हमने वृद्धि की प्रवृत्ति देखी है उन्नीस सौ पचास इक्यावन से दो हज़ार चौदह पंद्रह के बीच में। अब हम बात कर लेते हैं कि ये वृद्धि हुई है तो आ, क्यों हुई है। तो इसके पहले हम ये देख लें कि हमने जो इस संवर्ग में वृद्धि या कमी की जो प्रवृत्ति देखी तो भूमि उपयोग में ये परिवर्तन किस कारण से हुए हैं भारत में, चाहे हम वृद्धि की बात करें या हम कमी की बात करें। तो ये अर्थव्यवस्था में परिवर्तन के कारण होता है। भूमि उपयोग में परिवर्तन अर्थव्यवस्था में बदलाव या परिवर्तन की वजह से होता है। तो ऐसे कौन से कारक हैं जो अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर रहे हैं या उसके आ, उसमें चेंज लेके आ रहे हैं, परिवर्तन लेकर आ रहे हैं, जो आपके भूमि उपयोग में परिवर्तन कर रहे हैं। तो बात करते हैं हम, इसमें हम देख रहे हैं पहला है आपका अर्थव्यवस्था का आकार।
बच्चों, अभी हमने बात की कि भारत एक विकासशील देश है और इसकी जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। हमें ये भी पता है कि हमारे देश का चीन के बाद विश्व में जनसंख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है। तो हम ये देख रहे हैं कि यहाँ के भूमि संसाधन में यहाँ जनसंख्या का जो दबाव है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। अब अर्थव्यवस्था का जब आकार बढ़ता जा रहा है तो हम यहाँ पर क्या देखेंगे, यहाँ एक एग्जाम्पल से आप इसको समझ सकते हैं। एक छोटी भूमि जो है वो दी गई है, एक भूमि का ये क्षेत्रफल हम इसको मान सकते हैं। अब हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ रहा है, मतलब लोग प्राथमिक क्रियाओं से द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं की तरफ बढ़ रहे हैं, तो हम क्या देखेंगे कि ये जो भूमि पहले पूरी तरह से प्राथमिक कार्य में या हम कृषि कार्यों में लगी हुई थी, अब इसमें जो द्वितीयक और तृतीयक कार्यों का जो दबाव है वो बढ़ रहा है, या हम ये कहें कि इनका फैलाव होता जा रहा है। लेकिन जनसंख्या का आकार भी बढ़ रहा है या दबाव उसका बढ़ रहा है, तो कृषि कार्य के लिए भूमि की आवश्यकता तो होगी ही। चूंकि इस जो पूरा कृषि जो क्षेत्रफल था इसमें द्वितीयक और तृतीयक सेक्टर का जो प्रभाव है वो बढ़ गया, तो जो उसके आसपास की हम यहाँ पर देख रहे हैं सीमांत भूमि है जो पहले व्यर्थ पड़ी रहती थी, उसमें किसी भी प्रकार का कोई आ, हम कह सकते हैं कि ना प्राथमिक ना द्वितीयक या तृतीयक किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं किया जाता था, वो ऐसी ही खाली पड़ी होती थी। तो अब हम ये जो सीमांत भूमि है, हम सीमांत भूमि की बात कर रहे हैं, तो जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ रहा है, कृषि कार्यों में प्रयुक्त भूमि उस पर द्वितीयक और तृतीयक कार्यों का प्रभाव अधिक पड़ता जा रहा है, तो ये कृषि भूमि जो है वो कम हो गई। तो जनसंख्या का दबाव बढ़ने से कृषि भूमि की आवश्यकता भी बढ़ रही है। और इस स्थिति में क्या होता है कि ये जो सीमांत भूमि है, आपके क्षेत्रफल जिस भी प्रदेश में आप निवास कर रहे हैं उसके आसपास की सीमा सी लगी हुई जो भूमि है, जो पहले ऐसी ही पड़ी रहती थी खाली, उसमें अब दबाव बढ़ता जाएगा, या हम ये कहें कि वो अर्थव्यवस्था या कृषि कार्य के लिए उस भूमि का जो उपयोग है वो किया जाने लगेगा। तो अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ने से जो आसपास की सीमांत भूमि है उसका भी उपयोग जो है वो बढ़ने लगता है। कृषि कार्य के लिए उसमें अलग-अलग तरह की जो तकनीक है, प्रौद्योगिकी है, इसका प्रयोग करके हम उस बंजर और व्यर्थ भूमि को अपने उपयोग के लायक बनाते हैं, क्योंकि ये जनसंख्या की मांग होती है उनके भोजन के लिए और किसी भी प्रकार के लिए, चाहे हम वहाँ पर वनाच्छादन कर दें या हम किसी भी प्रकार का विनिर्माण उद्योग लगाएं या फिर हम आवास बना सकते हैं।
कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे जनसंख्या का दबाव बढ़ता है और अर्थव्यवस्था में चेंजेस आते हैं, अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ता है, वो प्राथमिक सेक्टर से द्वितीयक और तृतीयक सेक्टर की तरफ बढ़ती जाती है, तो कृषि भूमि छोटी पड़ जाती है क्योंकि उसमें प्रभाव हो गया द्वितीयक और तृतीयक कार्यों का। तो जो आसपास की सीमांत भूमि होती है उसमें फिर अब दबाव बढ़ने लगता है, या हम ये कहें कि उसका भी उपयोग अब जो किया जाने लगता है, हम अपने उपयोग के लायक उस सीमांत भूमि को बनाते हैं। तो पहला जो फैक्टर है ये आपका अर्थव्यवस्था का आकार हो गया। अब दूसरा हम देखते हैं अर्थव्यवस्था की संरचना। अर्थव्यवस्था की जो संरचना है, अभी भी हमने बात की कि चूंकि भारत विकासशील देश है तो इसमें ये सामान्य सी बात है कि जो कृषि कार्य हैं उनका प्रभाव कम होगा, या किसी भी प्रकार के जो प्राथमिक कार्य की हम बात करेंगे तो वो उसमें अब कमी आने लगेगी और उसकी जगह प्रभुत्व होता जाएगा द्वितीयक और तृतीयक कार्यों का। या हम बात करें किसी भी प्रकार के विनिर्माण उद्योग की या सेवा क्षेत्रों की, तो इनका जो प्रभुत्व है वो बढ़ता जाता है। और विशेषकर हम फिर से इसको रिपीट कर रहे हैं कि भारत विकासशील देश है तो उसकी संरचना में, उस अर्थव्यवस्था की संरचना में प्राथमिक से द्वितीयक, तृतीयक और क्रमशः चतुर्थक कार्यों की तरफ जो है उसमें बदलाव या परिवर्तन आते जाते हैं। तो ये भी जो और भी भूमियां हैं उनमें इस विनिर्माण उद्योग या आवास क्षेत्र की या किसी भी प्रकार के सेवा क्षेत्र की तरफ जो है इन कार्यों के लिए उसको उपयोग किया जाने लगता है। तो अर्थव्यवस्था की संरचना भी जो है वो आपके भूमि उपयोग में परिवर्तन के लिए जिम्मेदार होती है। और हमने बात की थी कि चाहे वो गैर कृषि कार्यों में प्रयुक्त भूमि है ना, मतलब कृषि को छोड़कर वो अन्य कार्यों में, चाहे सेवा क्षेत्र हो, निर्माण उद्योग हो, किसी भी प्रकार के आवास से संबंधित हो, इन सभी चीज़ों में भूमि का उपयोग होने लगता है। फिर तीसरा फैक्टर हम देख रहे हैं यहाँ पर, अर्थव्यवस्था का कृषि में योगदान। अर्थव्यवस्था में कृषि का जो योगदान है, बढ़ते समय के साथ-साथ इसमें कृषि का योगदान जो है वो कम होता जा रहा है, क्योंकि अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ रहा है, उसकी संरचना में परिवर्तन आ रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि देश की जीडीपी में, सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का जो योगदान है वो तो कम हो रहा है, कृषि कार्य से संबंधित जो आय है उसका योगदान उसमें कम हो रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कृषि के लिए प्रयुक्त भूमि पर जो दबाव है वो कम हो गया।
क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है तो ठीक है, जनसंख्या जो है या हम ये कहें कि अर्थव्यवस्था की संरचना क्रमशः द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक कार्यों में प्रयुक्त हो रही है, लेकिन कृषि भूमि पर भी उतना ही दबाव जो है वो बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है तो जनस-, बढ़ती जनसंख्या को खाद्यान्न की जो आपूर्ति है वो तो करनी ही पड़ेगी, भोजन की आवश्यकता तो है ही, भोजन की आपूर्ति तो करनी ही पड़ेगी। तो इस बढ़ती जनसंख्या के दबाव के कारण कृषि कार्य में जो प्रयुक्त भूमि है उसमें क्रमशः दबाव भी जो है वो बढ़ता जा रहा है। भले कि ही उस जो हम कह रहे हैं कि सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का योगदान बहुत कम है, या हम कहें कि समय के साथ-साथ उस योगदान में कमी का प्रतिशत हमें देखने को मिलता है, लेकिन लगातार कृषि भूमि पर दबाव जो है वो बढ़ता जा रहा है जनसंख्या के आकार के बढ़ने के कारण। तो हमने देखे कि ये कुछ परिवर्तन हमको देखने को मिल रहे हैं भूमि उपयोग में, और उसके लिए ये तीन फैक्टर या जो कारक हैं वो जिम्मेदार हैं उसमें परिवर्तन लाने के लिए। अब हम बात करते हैं जो हमने भूमि उपयोग में वृद्धि वाले संवर्ग देखे थे, मतलब वो वर्ग जिसमें वृद्धि की प्रवृत्ति जो है वो दर्ज की गई है, तो क्या कारण है जिससे उसमें हमें वृद्धि की प्रवृत्ति या वृद्धि का प्रतिशत देखने को मिलता है। तो पहले हम बात कर रहे हैं वन के अधीन क्षेत्र। हमने यहाँ पर देखा कि जो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में सत्रह दशमलव शून्य प्रतिशत था, वो 2014-15 में बढ़कर तेईस दशमलव तीन सात प्रतिशत हो गया है। तो ये प्रतिशत बढ़ने का कारण ये नहीं है कि हमारे देश में जो वन आच्छादित क्षेत्र हैं वो बढ़ गए हैं। हमने पहले बात की थी कि वन के अधीन क्षेत्र के अंतर्गत हम वर्गीकृत वन क्षेत्र को शामिल करते हैं, और वर्गीकृत वन क्षेत्र क्या था कि ये जरूरी नहीं है कि उस क्षेत्र में आपको वनस्पति का आवरण देखने को मिले, वहां पर वनस्पति आवरण हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। लेकिन शासन ने जो चिन्हांकन या हम ये कहें कि जो सीमांकन कर दिया है, एक सीमा बना दी है, सीमा बना दी है कि भाई इतने क्षेत्र में वनस्पति का आवरण होना चाहिए, तो इसे हम वर्गीकृत वन क्षेत्र के अंतर्गत शामिल करते हैं। फिर वहां पर वनस्पति मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो यही कारण है कि जो वर्गीकृत वन क्षेत्र में जब हम वन के अधीन क्षेत्र को शामिल कर रहे हैं और इसी कारण से जो सीमांकन की जो प्रवृत्ति है या शासन के द्वारा जो उसका चिन्हांकन किया जाता है किसी भूमि का कि इस क्षेत्र में भी बोल दिया इतने क्षेत्र में वनस्पति लगाया जाएगा, अब वहां पर लगाई गई है या नहीं लगाई गई है उससे कोई मतलब नहीं है।
तो इस कारण से हमें वन के अधीन क्षेत्र में जो वृद्धि की प्रवृत्ति है या उसके प्रतिशत के बढ़ने की जो प्रवृत्ति है वो देखने को मिलती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वन के अधीन क्षेत्र में प्रतिशत में वृद्धि होने से हमारा, हमारे देश में वन आच्छादित क्षेत्र का जो प्रतिशत है वो भी बढ़ा हो। अब दूसरा हम देखते हैं गैर कृषि कार्यों में प्रयुक्त भूमि। यहाँ पर भी हमें थोड़ी वृद्धि की जो प्रवृत्ति है वो देखने को मिली है, जो 1950-51 में तीन दशमलव दो प्रतिशत थी, अब वो बढ़कर 2014-15 में आठ दशमलव सात प्रतिशत हो गई है। तो ये वृद्धि क्यों हुई है? हमने बात की थी कि अर्थव्यवस्था में जो परिवर्तन आ रहा है उसके कारण भूमि उपयोग में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। तो इसमें हमने देखा था कि अर्थव्यवस्था की संरचना, अर्थव्यवस्था की संरचना के विषय में हमने बात की थी और उसमें हमने देखा था कि जैसे जैसे अर्थव्यवस्था की संरचना में परिवर्तन आ रहा है, मतलब देश की जो अर्थव्यवस्था है वो प्राथमिक कार्यों से बदलकर क्रमशः वो द्वितीयक, तृतीयक और चतुर्थक क्रियाओं में वहाँ की जनसंख्या जो है वो ज़्यादा संलग्न हमको मिल, मिल रही है या उसमें वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। अब लोगों का जो रुझान है वो प्राथमिक कार्यों की अपेक्षा द्वितीयक और तृतीयक कार्यों की तरफ अधिक है। तो यही कारण है जो वहाँ की भूमि है, भूमि उपयोग जो किया जा रहा है वो अब कृषि कार्य की अपेक्षा इसमें गैर कृषि कार्यों में उसका उपयोग जो है वो किया जा रहा है। और इस परिवर्तन को आप अपने आसपास भी महसूस करते होंगे या देखते होंगे। हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कि हम जहाँ पर भी निवास कर रहे हैं, हम कुछ समय पहले लगभग आठ आठ से दस साल पहले यदि हम पीछे चले जाएं तो हम देखते थे कि वो चारों ओर की जो ज़मीन है वहाँ पर हमको खेत ही खेत दिखते थे या खाली पड़ी रहती थी। लेकिन अब हम देखते हैं कि वहाँ पर कोई भी क्षेत्र जो है वो कोई भी भूमि खाली नहीं पड़ी है, या तो वहाँ पर बड़े-बड़े आवास बन गए हैं या फैक्ट्रियाँ बन गई हैं या उद्यान जो है वो स्थापित कर दिए गए हैं या किसी अन्य कार्यों में उस भूमि को लगा लिया गया है। आप अपने रायपुर में भी हम देखेंगे कि रायपुर का जो क्षेत्र है पहले सीमित था और अब हम बात करेंगे तो रायपुर का जो रेंज है, है ना, उसकी जो सीमा है वो लगभग चारों दिशाओं में 10 से 15 किलोमीटर के दायरे में वो बढ़ गई है। हम उरला और सिलतरा की भी बात कर रहे हैं तो पहले ऐसा नहीं था, वो तो पूरा, पूरी ज़मीन जो है वो खाली पड़ी रहती थी, खेत ही खेत हमको नज़र आते थे। लेकिन अब हम वहाँ पर क्या देख रहे हैं, बड़ी-बड़ी जो फैक्ट्रियाँ हैं वो स्थापित हो गई हैं, वो पूरा एक औद्योगिक क्षेत्र के रूप में विकसित हो गया है।
तो हम क्या देख रहे हैं कि लगातार जनसंख्या का दबाव बढ़ रहा है या लोगों का जो रुझान है वो प्राथमिक क्रियाओं की अपेक्षा द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं में अधिक है और जिसके कारण वो भूमि का जो उपयोग है वो कृषि के अतिरिक्त गैर कृषि कार्यों में अधिक उपयोग जो है की जा रही है।